ये Belamyl का इंजेक्शन है जो पशुओं में लगाया जाता है और ये लगाया जाता है पशुओं की भूख को बढ़ाने के लिए। तो इसकी डोज क्या होनी चाहिए? देखिए, कंपनी क्या होती है, स्टैंडर्ड डोज बनाती है दस एम एल तीन सौ किलो के लिए। लोग गलती क्या करते हैं, जो पशु दो सौ किलो है उसको में भी आप दस एम एल लगा देते हैं, जबकि कम लगना चाहिए। और जो पशु साढ़े तीन सौ चार सौ किलो का है उसमें भी दस एम एल लगा देते हैं, उसमें ज़्यादा लगना चाहिए। तो डोज का कैलकुलेशन बहुत अंतर मायने रखता है। तो जो लोग इलाज करते हैं पशुओं का, यही गलती खा जाते हैं, डोज का कैलकुलेशन करना मुश्किल होता है। तो आप अपने हिसाब से डोज कम कर दें, पशु का तीन सौ किलो से ज़्यादा है तो उसका मात्रा बढ़ा दें इसकी, ठीक है। ये तो हो गई इसकी डोज। अब दूसरा बनता क्या है ये ना, ये लिवर के, ये लिवर में से बनाया जाता है, यानी जो पशुओं का लिवर होता है, मछलियों का लिवर होता है, उसमें से बनाया जाता है। और, और लिवर में ऑलरेडी मल्टीविटामिन होती हैं और विटामिन बी ट्वेल्व साइनोकोबालामिन और इसमें ऐड कर दिया जाता है, ठीक है। ये तो हो गया इसका लिवर का इंजेक्शन। लेकिन सबसे दिक्कत ये आती है इसका स्टोरेज में बहुत गलत। लोग क्या करते हैं, बैग में भर लेते हैं, बैग में धूप लग रही है, सूटकेस में भर लिया, उसमें धूप लग गई तो ये ख़राब हो जाता है, लोगों को पता नहीं चलता। फिर इसका जो काम करने की क्षमता होती है गिर जाती है। कभी भी सूटकेस का टेम्परेचर और बैग का टेम्परेचर तीस से ऊपर नहीं जाना चाहिए। तीस टेम्परेचर होता है जो हम घरों में आमतौर पर रहते हैं। मिट्टी के घर में आप बैठ जाओ, जो ठंडक लगे वो तीस का टेम्परेचर है। मिट्टी के घर में या छप्पर के घर में बैठ जाओ, उसमें जो ठंडक लगे वो तीस रूम मान, तीस का टेम्परेचर माना जाता है। लोग अपने बैग में रख लेते हैं, चलाते रहते हैं, तो इससे क्या है, इंजेक्शन ख़राब हो जाता है, ठीक है। तो स्टोरेज सही रखना है। और कुछ लोग क्या करते हैं, पैकेट इसके ऊपर का कवर निकाल देते हैं, उसमें क्या अल्ट्रावायलेट रेज रेज इसके अंदर चली जाती हैं, तो वो इंजेक्शन ख़राब हो जाता है। कभी भी इसके ऊपर का कवर ना उतारें, कभी भी धूप ना लगने दें, तेज़ धूप में बिल्कुल ख़राब हो जाता है। मैंने तो यहाँ देखा मई जून में भी लोग, मई जून में चालीस टेम्परेचर आ जाता है, और रे, रेगिस्तान में तो, राजस्थान में तो और ज़्यादा चला जाता हो। तो इसकी कार्य करने की क्षमता रह गई आधी, और फिर कहते हो पशु सही नहीं हो रहा है। तो डोज क्लियर हो गई कि इसका रख रखाव कैसा हो गया। और अगर आप हंड्रेड एम एल में से बाहर निकाल मल्टी बाल बनाते हैं तो ध्यान रखें इसमें से हवा सक कर लिया करो, नहीं समझे। हवा जैसे आप उसको फ्लूइड खींचते दस एम एल, दस एम एल हवा खींच ली इसमें, तो इसमें वैक्यूम क्लियर क्रिएट हो जाएगा, तो वैक्यूम में हवा होगी नहीं तो रिएक्शन लगेगा नहीं, ख़राब नहीं होगा। इसे बोल रहे डिटॉक्सिफिकेशन, तो वो ख़राब नहीं होगा। अब आगे साइड इफेक्ट।
दो साइड इफेक्ट, हाँ जी ये रिएक्शन कर सकता है। नंबर एक कब कर, एक तो आपने इंजेक्शन लगाया नस में चला गया, इसलिए सिरिंज को पीछे खींच के देख लें, ठीक है, क्योंकि कहीं वो खून में तो लगी नहीं है। आप जाइए आदमियों के मेडिकल, आदमी के नर्सिंग होम में, तो वो सिरिंज को पीछे खींच के देखते हैं कहीं ये खून में तो नहीं है, अगर खून में होगा तो खून सक करके पीछे आ जाएगा, फिर धीमे से लगा दो। अब ये रिएक्शन सौ में से एक या हज़ार में से दो को हो सकता है। तो रिएक्शन रोकने का तरीका एविल और डेक्सा आपके पास रहना चाहिए, और वो भी कलाकारी है। डॉक्टर जितना अनुभवी होगा, जितना आपका अच्छा गुरु होगा, आप पेशेंट को सौ परसेंट बचा ले जाएंगे। जिन प-, जिन लोगों के गुरु नहीं हैं, पशु चिकित्सक हैं जो भी हैं, यहाँ के मुझे खुद दो दो तीन तीन गुरु रखने पड़ रहे हैं, गुरु के गुरु रखने पड़ रहे हैं, तब आदमी जीवन में निखार आता है। बगैर गुरु के जीवन में कुछ नहीं है। आप सोचो भैया मैं तो Belamyl लाता हूँ और लगा देता हूँ, मैं किसी से ना पूछता, मेरे सारे पशु सही हो जाते हैं। लेकिन ध्यान रखना, जिस दिन पशु मरेगा, बीमार होगा, आप रोक नहीं पाएंगे, वो उसी दिन पकड़े जाएंगे आप, क्योंकि आपको निकालने वाला ही गुरु है, तो आप फंस जाएंगे। और तो एफ आई आर वगैरह सीधी सीधी होने लगी हैं। पशु बीमार हो गया और मर गया, उसने चालीस, कोई भैंस सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार से कम की नहीं है। आने वाले समय में और होगा, जब भैंस डेढ़ डेढ़ लाख की हो जाएगी और मर गई भैंस एक डेढ़ लाख रुपए, तो तुम पर पूरे साल की इनकम नहीं होगी, तो क्या इलाज करोगे? तो अपने किसी पशु चिकित्सक की देख रेख में तो इलाज करो, करते हैं तो, और बगैर सर्टिफिकेट के मत करो। चोरी चल रही जब तो चल रही है, वो मैटर अलग है, ठीक है। चलो आगे, साइड इफेक्ट से बचना है, डेक्सा और एविल रखना है, ठीक है। ये Belamyl, अच्छा लगाने को लोग इसको इतना अच्छा इंजेक्शन आप डॉग में भी लगा सकते हैं, बकरियों में जित बकरियों में लगा सकते हैं, घोड़े में बचना चाहिए, घोड़े में नहीं लगाना चाहिए। घोड़े में लगना प्योर Belamyl वो उसका आता है साइनोकोबालामिन का इंजेक्शन, घोड़े में लगाना ट्राइवेट लगा दो, ये घोड़े में मत लगाओ क्योंकि ये लिवर का एक्सट्रैक्ट होता है। तो जिनकी स्किन, स्किन मजबूत होती है या रफ एंड टफ बॉडी होती है गाय भैंसों की, घोड़ा बहुत सॉफ्ट, घोड़ा और आदमी बहुत सॉफ्ट स्किन के होते हैं, तो इनमें हर इंजेक्शन नहीं लगा सकते। तो ये मैंने Belamyl के ऊपर आपको जानकारी दी है। Thank you.